हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड की प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं न्यूज़पेपर में आए हुए हैं यहाँ पे आ, इसके बारे में हम बात करेंगे। बेसिक शिक्षक भर्ती पर कोर्ट के फैसले के बाद ही निर्णय होगा। आ, तो राज्य में एन I S विवाद के कारण रुकी बेसिक शिक्षक भर्ती को आ, सरकार फिलहाल शुरू नहीं करेगी और एन I S D अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल करने के हाईकोर्ट के फैसले पर हालांकि सुप्रीम कोर्ट रोक लगा चुका है और सरकार ने इस मामले में सुप्रीम कोर्ट का अंतिम फैसला आने तक इंतजार करने का निर्णय किया है। तो अब जब तक कोर्ट की ओर से अंतिम निर्णय नहीं आ जाएगा सुप्रीम कोर्ट की ओर से, तो तब तक गवर्नमेंट इस भर्ती के बारे में कोई निर्णय लेने वाली नहीं है। यानी कहने का मतलब है कि अभी भी ये भर्ती रुकी हुई है। तो इकतीस मार्च जनवरी को लगभग इसका पे अंतिम फैसला होने वाला है। तो अंतिम सुनवाई जो है इकतीस जनवरी को है, तो उसके बाद ही संभावना है कि इस पर कोई ठोस निर्णय निकल के आए और उसके बाद ही भर्ती चालू होगी। ठीक है, प्राथमिक की शिक्षा सचिव रविनाथ रमन ने इसकी पुष्टि भी कर ली है और सूत्रों के अनुसार कुछ समय पहले सरकार ने इस विषय पर न्याय विभाग से राय मांगी थी और न्याय विभाग ने सरकार को भर्ती शुरू करने की राय दी थी, जबकि विभाग ने कहा कि न्यायिक विचाराधीन न्यायिक विचाराधीन मानते हुए नियुक्तियों को नियुक्तियां दी जा सकती हैं वैसे, और पर सरकार का मानना है कि यदि सुप्रीम कोर्ट से एन I S D को शामिल करने का फैसला बहाल हुआ तो अगर सुप्रीम कोर्ट अगर इस इस पे फैसला दे दे तो अभी भी अभी की जाने वाली नियुक्तियां भी सिरदर्द बन सकती हैं। तो ऐसे में भर्तियों को कुछ समय के लिए रोक रोके रखना बेहतर होगा। और मालूम हो N I S D El Ed अभ्यर्थी खुद को बेसिक शिक्षक के पद के लिए पात्र मानते हुए वर्तमान भर्ती में शामिल करने की मांग कर रहे हैं और मामले में हाईकोर्ट ने N I S D El Ed को भर्ती में शामिल करने के आदेश दिए और इसके खिलाफ बीएड टीटी प्रशिक्षुओं की याचिका सुप्रीम कोर्ट ने हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगा दी है फिलहाल। और यानी हाईकोर्ट ने जो फैसला दिया था कि एन I S D L को शामिल किया जाए तो उस पर रोक लगी हुई है। तो अगली सुनवाई जो है इकतीस दिसंबर जनवरी को होने वाली, तो इकतीस जनवरी के बाद ही प्राथमिक शिक्षक भर्ती के बारे में कुछ कोई भी कह पाना संभव हो पाएगा कि ये भर्ती कब से प्रारंभ होगी। तो फिलहाल अभी इस पर रोक लगी हुई है। तो N I S D El Ed विवाद की वजह से रुकी हुई है बेसिक शिक्षकों की भर्ती। तो यहाँ पे साफ साफ आप देख सकते हैं कि विवाद जो है N I S D El Ed को शामिल करने के वजह से हो गया था, क्योंकि इस बीएड वाले सुप्रीम कोर्ट चले गए थे और सुप्रीम कोर्ट में बीएड वालों की एप्लीकेशन ले ली थी सुप्रीम कोर्ट ने और भर्ती पे रोक भी लगा दिया था, जो हाई कोर्ट का फैसला था उस पर रोक लगा दिया था। ठीक है, तो थैंक यू गाइज, ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। मिलते हैं ऐसी वीडियो के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।